एक पोस्ट पर बहाली निकल के आई थी, जिसमें पद है अमीन कानून लिपिक और एसओ का। तो दोस्तों आपको ही पता है, सभी स्टूडेंट रिजल्ट फाइनल रिजल्ट के लेके बीसीईसी बोर्ड गया था। तो क्या कुछ अपडेट निकल के आ रहा है इस वीडियो में सारी जानकारी वन बाय वन करके बात करने वाले हैं। साथ ही साथ अभी विभाग की तरफ से एक official notice आई है, विभाग इतना बड़ा चूक कैसे कर सकता है, तो इस वीडियो में सारी जानकारी वन बाय वन करके बात करने वाले हैं। इसलिए यह वीडियो उन सभी स्टूडेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है जो bihar LRC के फाइनल मेरिट लिस्ट आने का इंतजार कर रहे हैं। तो बिना स्किप के वीडियो को पूरा देखिएगा। इससे पहले हमारे चैनल पर अपने चैनल को सब्सक्राइब कर और नोटिफिकेशन ऑन करिएगा डेली बेसिस ऐसे ही वीडियो पाने के लिए। दोस्तों वीडियो में बने रहिए। चलिए बिना समय के बाद वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और सारी जानकारी वन बाय वन करके इस वीडियो में बता रहे हैं जो विभाग नोटिस जारी किया और विभाग इतना बड़ा चूक कैसे कर सकता है। आपको ही पता है आयोग है तो आयोग इतना बड़ा चूक क्यों करता है, क्यों स्टूडेंट के साथ भविष्य के स्टूडेंट के भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रहा है। तो चलिए सारी जानकारी इस वीडियो में बता रहे हैं, आप लोग वीडियो में बने रहिए। तो दोस्तों देख लीजिए टेलीग्राम पे आ चुके हैं, पीएचडी की क्लासेज आप रोसड़ा डालेंगे टेलीग्राम पर तो आ जाएगा। 915 स्टूडेंट इसका लाभ उठा रहा है, आप लोग भी ज्वाइन फटाफट कर लीजिए और इसका लाभ उठाइए। हर एक मिनट का अपडेट यहाँ पर देते रहते हैं, तो हम मॉर्निंग में ही आपको बता दिए थे। देख लीजिए यहाँ पे सभी नोटिस हम यहाँ पर भेज दिए थे, देख लीजिए कितने हम नोटिस भेजे हैं। जो विभाग एक एक नोटिस हम डाउनलोड करके बता रहे हैं, एक एक करके हम आपको पढ़ा रहे हैं। जब विभाग चार साल काम करवा लिया तो क्यों अभी निकाल रहा है, रीजन क्या है। देखिए हम वीडियो भी बनाए थे, मॉर्निंग में हम वीडियो भी बनाए थे, पहले हम नोटिस भेज दिए थे, उसके बाद हम वीडियो भी बनाए थे। तो चलिए हम पहले इसको हम ओपन कर लेते हैं। अभी बताइए, अब आप आयोग है तो पहले भी आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में चेक करना चाहिए जो कौन डॉक्यूमेंट है या कौन नहीं है, कौन सा डिग्री लाना है नहीं लाना है। अभी आप चार साल काम करवा लिए, उसके बाद आप क्यों निकाल रहे हैं, रीजन क्या है। तो बेरोजगार अभी स्टूडेंट हो जाएगा। तो देखिए बारह से चौदह नोटिस विभाग जारी किया है। तो एक एक करके आप नोटिस देखेंगे, देख लीजिए ये नोटिस, ये आपको जो है डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग के लिए है। तो जिस समय आप ज्वाइनिंग करवा रहे थे, जिस समय आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कर रहे थे, उस समय तो आपको चेक करना चाहिए था जो कौन डॉक्यूमेंट लगेगा कौन डॉक्यूमेंट नहीं लगेगा। अब चार साल हो गया है, चार साल आप जॉब करवा रहे हैं, उसके बाद इसको आप निकाल रहे हैं, कहाँ का यह नाइंसाफी है, ये स्टूडेंट के भविष्य के साथ आप खिलवाड़ कर रहे हैं। तो हमें आयोग पर जो है किसी से मेरा प्रश्न नहीं है, बट आयोग जिस समय, जैसे अभी मान लीजिए दस हज़ार एक सौ एक पोस्ट का आप जो है काउंसलिंग करवाए, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाए, तो आप देखें ना हमें ये डॉक्यूमेंट चाहिए, तो स्टूडेंट ले गया। तो जिस समय आप इससे पहले जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाए थे उस समय आप क्या किए थे, क्यों स्टूडेंट के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं भविष्य के साथ। तो देखिए सभी स्टूडेंट को निकाला जा रहा है। या देख लीजिए हम आपको बता दिए डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग का है। चलिए आगे बताते हैं। अब आगे देख लीजिए, ये देख लीजिए आपको भूमापक अमीन का है, यहाँ पर देख लीजिए ये अमीन का है। आप इसको पूरा पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा जो सर्टिफिकेट के कारण स्टूडेंट को निकाला जा रहा है। इसको पढ़िएगा पूरा। जब चार साल आप वर्क करवा लिए उसके बाद जो है स्टूडेंट को आप निकाल रहे हैं। जिस समय आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा रहे थे उस समय कहाँ थे आप, क्या कर रहे थे। अब सरकार को दोषी मानिएगा या आयोग के दोषी मानिएगा जो स्टूडेंट के है भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रहा है। देख लीजिए यह आपको जो है भूमापक है। चलिए और हम आपको दिखाते हैं।
देख लीजिए, ये तीसरा नोटिस है, आप देख लीजिए, इसको पढ़ सकते हैं अच्छा से एक बार इसको पढ़ सकते हैं आप। पूरा इसमें लिखा हुआ है क्यों स्टूडेंट के निकाला जा रहा है, क्या रीजन है, जो कि 2019 वाला है सब। देख लीजिए 2019 में जो बहाली आई थी सबको लिया गया था संविदा पर, अब सबको निकाला जा रहा है। कारण देखिए, डॉक्यूमेंट के कारण जो है निकाला जा रहा है। जब चार साल उससे काम ले लिए, हर चीज़ ले लिए, उसके बाद डॉक्यूमेंट के कारण आप जो है उसे निकाल रहे हैं। तो ऐसे करके हम चलिए और भी दिखाते हैं। तक आप पी एस टी क्लास के टेलीग्राम नहीं ज्वाइन किए तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि 915 स्टूडेंट इसका लाभ उठा रहा है। तो टोटल हम देखिए ऊपर से काउंट करेंगे तो बारह तेरह को हम जो है नोटिस जो विभाग जारी किया है, बारह तेरह नोटिस हम आपको भेज दिए। देखिए एक एक करके सभी नोटिस आप पढ़ सकते हैं। उसके बाद हम आपको वीडियो सुबह भेजे थे। तो स्टूडेंट के भविष्य के साथ सीधा सीधी जो है बिहार सरकार जो है खिलवाड़ कर रहा है, आपको ही पता होना चाहिए। तो ये हमें यही सवाल है, कोई नहीं सरकार से सवाल है नहीं विभाग से सवाल है। बट जिस समय आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कर रहे थे उस समय आप कहाँ थे, आप क्या कर रहे थे? जब चार साल बच्चा काम कर लिया, हर चीज कर लिया, तब उसे आप निकाल रहे हैं, अब तो वो बेरोजगार हो जाएगा, नहीं इधर का नहीं उधर का, कहीं का नहीं रहेगा बच्चा। तो उसका स्थिति यही है। तो इसके कारण हो सकता है, क्योंकि सब बच्चा अब आंदोलन करेगा, धरना प्रदर्शन करेगा, हर चीज करेगा, तो इसके कारण हो सकता है तो आपको रिजल्ट में डिले हो। और जो स्टूडेंट आज गया था मिलने के लिए हर चीज, हम पहले भी आपको बता दिए जो पंद्रह के बाद कभी भी विभाग आपको रिजल्ट जारी कर सकता है। पंद्रह के बाद जो आज बच्चा गया था मिलने के लिए और जो अपडेट निकल के आई, जो स्टूडेंट जो है कॉल करके बताया सर ऐसे ऐसे हुआ, ऐसे ऐसे आज हम बातचीत हुआ और ऐसे हमको बताया गया कि पंद्रह के बाद कभी भी आपको रिजल्ट आ सकता है, कभी भी पंद्रह के बाद। तो दोस्तों देख लीजिए अब क्या हो सकता है नहीं हो सकता है, इसका तो आयोग ही जिम्मेवार है, सीधे आयोग को ही जिम्मेवार हम ठहराएंगे, क्योंकि जिस समय आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कर रहे थे उस समय आप क्या कर रहे थे, आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन इसका मतलब सही से नहीं किए, धांधली हुआ है, सेटिंग हुआ है, इसके बाद ही ना आज अभी स्टूडेंट के निकाल रहे हैं, हर चीज कर रहे हैं। तो दोस्तों आप लोग कमेंट करके बताइएगा आप सहमत है या नहीं, जो हमारी जो सवाल है, जो हम सही सवाल कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, तो आप एक बार कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। और रिजल्ट पंद्रह के बाद कभी भी विभाग जारी कर सकता है। तो दोस्तों यही हम आपको अपडेट देने वाले थे, मॉर्निंग में ही आपको वीडियो बना के बता दिए थे, शाम में हम आपको अपडेट कर देंगे। तो आप लोग बताइएगा जो ये स्टूडेंट के साथ नाइंसाफी हो रहा है या नहीं हो रहा है, आयोग गलत कर रहा है या नहीं कर रहा है, आप लोग कमेंट करके बताएंगे। और चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर और नोटिफिकेशन पर सेट कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के बीच शेयर कीजिए। और अभी तक आप टेलीग्राम नहीं ज्वाइन किए तो पी एस टी क्लास के टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। टेलीग्राम पर आएंगे और पी एस टी की क्लासेज रोसड़ा लिखेंगे, आपको आ जाएगा। तो यही जानकारी देने वाले थे, I hope कि समझ गए होंगे सभी स्टूडेंट को। जितना हो सके इस वीडियो को आप शेयर कीजिए, क्योंकि वीडियो वायरल हुआ तभी ये स्टूडेंट के साथ, ठीक है, तभी ये स्टूडेंट को जो है इंसाफ मिलेगा, नहीं तो इंसाफ नहीं मिलेगा। ऐसा ही जो है बिहार सरकार ऐसा ही करता रहेगा। इसीलिए जितना हो सके आप लोग शेयर कीजिए। Thank you.